Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja और आज हम डिस्कस करेंगे मुगल, Mughal Sultanate का नेक्स्ट पार्ट, जहां पे हम बात करेंगे Aurangzeb के बारे में। Aurangzeb ने, अ, टाइटल लिया था जिसको हम आलमगीर के नाम से भी जानते हैं। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है कि आलमगीर किसे कहते हैं, तो हम Aurangzeb को ही कहते हैं। जिंदा पीर किसे कहते हैं, तो वो भी Aurangzeb को कहा जाता है। अगर हम इस्लाम कट्टरता का समय की बात करें तो इस्लाम की जो कट्टरता है, जो शरीयत कानून की बात हम करते हैं, तो वो भी Aurangzeb का समय ही कहलाता है। या फिर अगर हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा एक्सपांड जो है Mughal Sultanate का किसके समय हुआ, तो वो भी Aurangzeb हैं। या अगर हम बात करते हैं कि Mughal Sultanate का अंतिम या लास्ट पावरफुल रूलर कौन था, तो वो भी Aurangzeb ही थे। तो आज हमें इन्हीं Aurangzeb के बारे में बात करनी है जो किसी समय पे गुजरात, सिंध और दक्षिण भारत के सूबेदार, दक्षिण भारत के सूबेदार थे, गुजरात और सिंध के गवर्नर के रूप में ये काम किया करते थे Shah Jahan के समय। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। इनका समय 1658 से 1707 के तक रहा था। अच्छा, Aurangzeb के बारे में बात करने से पहले इसके पु-, पुराने जो राजा हैं, जैसे कि अगर हम Akbar, बाबर, Shah Jahan, Jahangir, है ना, हुमायूं, इन सभी की बात करते हैं तो आपको Parcham की प्लेलिस्ट में इन सभी के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। मैंने सेपरेट वीडियोस में हर एक Mughal Sultanate के रूलर के बारे में, उनके Art and Culture के बारे में, Military के बारे में, उनके डिफरेंट डिपार्टमेंट के बारे में सब कुछ डिस्कस किया। एक बार आप वहां जाके देख सकते हैं। इनफैक्ट अगर आज की क्लास का पीडीएफ आप लेना चाहते हैं तो Parcham की वेबसाइट पे विजिट करके आज की क्लास का पीडीएफ भी मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं कि आलमगीर जो थे या फिर Aurangzeb जो हैं वो 6 मुगल रूलर थे, छठवें नंबर के मुगल राजा थे। इन्होंने कम से कम 49 सालों तक जो है Mughal Sultanate पे अपनी सत्ता को स्थापित करके रखा। ठीक है, ये अंतिम मुगल पावरफुल रूलर थे। इसके बाद के जो राजा हुए वो इतने पावरफुल नहीं थे और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि Mughal Sultanate खत्म होने पर आ जाएगी और 1857 का जब रिवॉ-, रिवॉल्ट होगा तो Mughal Sultanate पूरी तरीके से खत्म कर दी जाएगी। ठीक है, यहाँ पे हम बात करते हैं Aurangzeb, तो ये बेटे थे मुमताज़ महल और Shah Jahan की। ठीक है, तो मुमताज़ महल और Shah Jahan के बेटे थे और Aurangzeb जो है वो सक्सेशन का बैटल लड़ते हैं, वो उत्तराधिकार का युद्ध लड़ते हैं और Shah Jahan को कैद कर लेते हैं और कैद में ही Shah Jahan की डेथ हो जाती है। दारा शिकोह या मुराद के साथ इनका सक्सेशन का बैटल होता है और कई सारे बैटल ये लड़ते हैं, जैसे कि आपको मैंने प्रीवियस सेक्शन में बताया था कि बैटल ऑफ धर्मत, समूगढ़ की लड़ाई है ना, समूगढ़ के अलावा ख्वाजा की लड़ाई और देवराई की लड़ाई। तो देवराई और धर्मत की लड़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। तो ये दोनों जो बैटल है बेसिकली बैटल ऑफ सक्सेशन है, उत्तराधिकार की लड़ाई है जो कि दारा शिकोह और उसके बाद Aurangzeb के बीच में होती है, जिसमें दारा शिकोह फाइनली हार जाते हैं, उनको अरेस्ट कर लिया जाता है और फिर उनकी डेथ हो जाती है। मतलब अपने भाइयों की डेथ करके जो है वो Aurangzeb गद्दी पे बैठते हैं। तो Aurangzeb समझ चुके हैं कि जब राजा अपना उत्तराधिकारी डिक्लेयर नहीं करता है तो उनके बेटों में लड़ाई होती है, तो क्यों ना मैं मरने से पहले ही वसीयत लिख लूं और अपना उत्तराधिकार को घोषित करके जाऊं। तो बिल्कुल ये ऐसा राजा होता है Aurangzeb जो मरने से पहले ही, उसके बाद सल्तनत का क्या होगा, कौन उत्तराधिकार होगा, वसीयत को लिखकर मरने वाला राजा जो है वो Aurangzeb ही है। ठीक है, Aurangzeb ने एक फतवा जारी किया जिसको फतवा, फतवा ए आलमगीरी के नाम से कहा जाता है, और इसने पूरे के पूरे सल्तनत में शरिया कानून या शरिया लॉ को लगाया, मतलब कट्टर इस्लामिक। ये जैसे कि अगर आज हम बात करते हैं कि इंडिया एक सेकुलर कंट्री है, सभी धर्मों के लोग यहाँ पर रहते हैं, लेकिन Aurangzeb का कहना था कि वो उसको एक ऐसे सल्तनत का राजा होना चाहिए जो कि एक इस्लामिक सल्तनत हो। वो वेस्टर्न कल्चर को फॉलो नहीं करता था, वो आ, सिर्फ शरिया लॉ को ही फॉलो करता था। इसलिए उसने लगातार हिंदुओं के साथ बहुत ही ज़्यादा कठोर व्यवहार किया और सबसे ज़्यादा मंदिर तोड़ने का जो रिकॉर्ड बनाया है वो भी Aurangzeb के समय ही बना है। तो एक ऐसा राजा था जिसने पूरे इस्लामिक इकोनॉमिक थॉट्स को ये प्रोसीड करता था और इसने शरिया लॉ को अपने देश में, अपनी सल्तनत में अप्लाई किया। इसकी जो पॉलिसीज थी हिंदुओं के लिए, कट्टरवादिता जो था, ऑर्थोडॉक्स जो नेचर था, इसके कारण इनको जिंदा पीर भी कहा जाता था। तो जिंदा पीर का टाइटल भी आलमगीर Aurangzeb को दिया गया था। ठीक है, इन्होंने पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, अगर आप लेह लद्दाख से देखें, यहाँ पे बात करें सिंध कन्याकुमारी तक, यहाँ ईस्ट से लेके वेस्ट तक की बात करें, तो इस पूरे एरिया में Mughal Sultanate फैली हुई थी। अगर हम Aurangzeb के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इनके लिए एक पुस्तक लिखी गई जिसका नाम है मासिर ए आलमगीरी। ये पुस्तक जो है मुस्तैद खान के द्वारा लिखी गई है, जहां से हमको Aurangzeb की लाइफ के बारे में, उसके रूलिंग प्रोसीजर के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। हालांकि जब Aurangzeb गद्दी पे बैठते हैं तो उनको ये सब बिल्कुल पसंद नहीं होता है कि म्यूजिक होना चाहिए, तो पूरा बंद कर देते हैं म्यूजिक सिस्टम को। चित्रकला का यहाँ पे कोई विकास आपको देखने को नहीं मिलेगा। किसी भी इन्होंने Art and Culture को प्रमोट नहीं किया, ना ही उनको संरक्षण प्रदान किया इन्होंने, इसलिए ज़्यादा कुछ जानकारी इनके शासनकाल की पुस्तकों में लिखी नहीं मिलती। तो दो चार ही राइटर है जिन्होंने इनके समय की पुस्तकों को लिखा हुआ है, उनमें से एक है मासिर आ आलमगीरी जो कि मुस्तैद खान के द्वारा लिखी गई है। इनफैक्ट जो भी Akbar के समय से चला आ रहा था कि जजिया कर है, उसको हटा दिया था Akbar ने, इन्होंने वापस से जजिया कर को इम्पोज कर दिया है ना। अगर हम Jahangir की बात करें तो Jahangir ने बहुत सारी पेंटिंग बनवाई थी, पर इनके समय की कोई पेंटिंग आपको देखने को नहीं मिलती। Shah Jahan ने बहुत सारे आर्किटेक्ट बनवाए थे, लेकिन इतने सारे आर्किटेक्ट इन्होंने नहीं बनवाए, दो चार बनवाए हैं, अभी हम डिस्कस करेंगे। इन्होंने झरोखा दर्शन, झरोखा दर्शन की जो पद्धति थी वो बंद कर दी। दशहरा और नवरोज़ जो फेस्टिवल मनाए जाते थे उनको बंद कर दिया। तो आपके लिए पहला एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में आता है कि नवरोज़ फेस्टिवल जो कि Aurangzeb ने बंद कर दिया था, ये स्टार्ट किसने किया था? तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे नवरोज़ फेस्टिवल जो है वो किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था। मैंने आपको डिस्कस किया है दिल्ली सल्तनत वाले चैप्टर में। ठीक है, इन्होंने जो भांग की खेती है और अल्कोहल वगैरह है उन सभी पर बैन लगा दिया था, सभी चीज़ों पर प्रतिबंध लगा दिया था। हालांकि ये बीना वीणा बजाते थे, ये वीणा आपको दिख रही है, तो ये क्वेश्चन केबीसी में भी पूछा गया था और NTPC एग्जाम में भी पूछा गया था कि Aurangzeb या कौन सा मुगल रूलर जो है वो वीणा का शौकीन था या Aurangzeb कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाया करता था, तो वीणा। एक जाकिर हुसैन से भी पूछा गया था तबला से रिलेटेड। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि Aurangzeb को वीणा का शौक था, लेकिन उसके पूरे दरबार में म्यूजिक पे बैन था, प्रतिबंध उन्होंने लगा कर रखा हुआ था। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने जो शरिया कानून होता है उसको इम्प्लीमेंट करना, हर एक व्यक्ति शरिया कानून को मानेगा, उनके हिसाब से रहेगा, तो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए भी एक फरमान जारी किया गया था, ज़बियत ए आलमगीरी। तो एक फरमान जारी किया गया था और यहाँ पे मुहासिब करके एक व्यक्ति अपॉइंट किया जाता था जिसका काम होता था कि पूरे के पूरे शरिया लॉ को इस्लामिक स्टेट में या Mughal Sultanate में अप्लाई किया जाए। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इन्होंने जजिया कर को वापस से रीइम्पोज कर दिया था, जो भी धार्मिक या तीर्थ यात्राओं पे कर लिए जाते थे वो वापस से इन्होंने इम्पोज कर दिए थे। इसके अलावा इन्होंने बिल्कुल बैन लगा दिया था कि नए जो हिंदू मंदिर है उनका कंस्ट्रक्शन नहीं किया जाएगा और पुराने हिंदू मंदिरों की भी कोई भी मरम्मत नहीं की जाएगी। मतलब हिंदू मंदिरों को तोड़ने का काम जो है वो Aurangzeb ने किया, पर ऐसा नहीं है, हर एक चीज़ के कुछ एक्सेप्शन होते हैं, अभी हम देखेंगे। इनके द्वारा जो कुछ टैक्स इम्पोज किए गए थे वो देख लेते हैं। इंग्लिश और हिंदी दोनों में ये स्लाइड है। सबसे पहले ऊसर एक्ट हम देखते हैं, जैसे कि ऊसर हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये स्लाइड है। जो भी आप प्रोड्यूस करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, फार्मिंग करते हैं, उसका फाइव टू टेन परसेंट आपको देना पड़ेगा। लेकिन एक और टैक्स था खराज। ये खराज केवल और केवल नॉन मुस्लिम पे ही अप्लाई किया जाता था, मतलब आप कह सकते हैं कि हिंदुओं पे अप्लाई किया जाता था। जितना वो प्रोड्यूस करेंगे उसका वन थर्ड से लेके वन हाफ तक वो आपको देना पड़ेगा शाही खजाने में। खम्स की बात करते हैं तो जो आप युद्ध लड़ने जाते हैं, युद्ध में संपत्ति को लूट कर आते हैं, तो वन बाय फाइव ए जो हिस्सा है वो आपको यहाँ पे जमा करना पड़ेगा। जकात, अब जकात क्या होता है, जो रिच मुस्लिम होते हैं, जो रिच मुस्लिम होते हैं उनके पास बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है, तो अपने प्रॉपर्टी का टू पॉइंट फाइव उनकी इनकम का आपको जकात देनी पड़ेगी। और जजिया जो है वो रिलीजियस टैक्स होता था जो कि हिंदुओं पर लगाया जाता था। तो उसर, खराज, खम्स, जकात और जजिया ये सारे टैक्स थे जो कि Aurangzeb के द्वारा इंप्लीमेंट किए गए थे। इसके अलावा जो ट्रेड होता था, जो मर्चेंट व्यापारी होते थे उन पे भी टैक्स लगाया जाता था, चुंगी कर लगाया जाता था। तो हिंदुओं पर ये टैक्स फाइव परसेंट था, जबकि जो नॉन हिंदू थे मतलब मुस्लिम्स थे उन पे टू पॉइंट फाइव परसेंट जो है ये मर्चेंट टैक्स Aurangzeb के द्वारा लगाया जाता था। ठीक है, यहाँ पर एक और पुस्तक आपको देखने को मिलेगी जिसका नाम है आलमगीर नामा। यहाँ से भी आलमगीर की जो रिलीजियस पॉलिसीज थी है ना, जो उनके टैक्सेशन से किस तरीका से मराठा, मेवाड़, मारवाड़, Rajput, जाट सभी कोई Aurangzeb के खिलाफ हो गए, ऐसी कौन सी पॉलिसी औरंग-, Aurangzeb बना रहे थे जिसके कारण पूरा दूसरे राजा जो है Mughal Sultanate के अगेंस्ट थे, तो वो सारी इंफॉर्मेशन आपको मुर्जा, मिर्जा मोहम्मद कासिम की पुस्तक आलमगीर नामा में देखने को मिलेगी। तो पहला क्वेश्चन है कि Aurangzeb के रिलीजियस पॉलिसी की इंफॉर्मेशन आपको किस बुक से मिलती है, तो आंसर आ जाएगा आलमगीर नामा से। अगला प्रश्न बनता है कि आलमगीर नामा किसने लिखा है, तो मिर्जा मोहम्मद कासिम के द्वारा उस पुस्तक को लिखा गया है। ठीक है, अब इनके द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स बनाए गए थे, ठीक है ना, जैसे कि आप लोग बहुत से डिपार्टमेंट पढ़ चुके हैं मेरे साथ और आप लोग जानते भी हैं, जैसे कि दीवाने आलिया या फिर दीवाने वजीर। तो जो डिपार्टमेंट रेवेन्यू डिपार्टमेंट का हेड होता था उसको दीवाने वजीर कहा जाता था। मीर बख्शी, मीर बख्शी Military डिपार्टमेंट का हेड होता था, सेना का रखरखाव करने का काम करता था। वरीद, तो वरीद जो है वो गुप्तचर को कहा जाता था, जो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का हेड हुआ करता था। वाकिक नावीज, ये रिपोर्टर्स हुआ करते थे। काजी head of the judicial department, न्यायपालिका का प्रमुख। सदर उल सदर, ये in charge of charitable and religious endorsement के लिए होता था। और मुतसबी का बारे में बताया है, गवर्नर ऑफ पोर्ट कहलाते थे। तो इस तरीके से यहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट थे जो कि मुगल काल में चलते थे Aurangzeb के समय। अब विलेज की बात करें तो विलेज यहाँ पर Mughal Sultanate में Aurangzeb के समय टोटल बीस सूबा हुआ करते थे, है ना, क्योंकि इसने ईस्ट के हिस्से पे भी कब्जा कर रखा था, वेस्ट पे भी कब्जा कर रखा था, तो यहाँ पे सूबों की संख्या सबसे ज्यादा थी, बीस सूबे यहाँ पर हुआ करते थे। और यहाँ पर मुकद्दम जो है वो हेड ऑफ द विलेज कहलाता था, जैसे कि सरपंच होता है। और पटवार या पटवारी आज भी चलता है, तो पटवारी जो है वो अकाउंटेंट होता था, जो कि सारी रेवेन्यू डिपार्टमेंट को या फिर जितनी भी इनकम आ रही है उन सबको देखने का काम करता था। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, ऐसे ही इनको जिंदा पीर नहीं कहा जाता। इन्होंने बहुत सारे मंदिर को तोड़ा, जिनमें से एक फेमस मंदिर यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, विश्वनाथ टेम्पल, जो कि बनारस में है। 1669 की घटना है। आप सभी जानते हैं कि मराठा और मुगलों की कभी नहीं बनती थी। शिवाजी महाराज के समय से ही मराठा और मुगलों के बीच में तनातनी थी, और जब शिवाजी महाराज को कब्जे में ले लेते हैं धोखे से, और शिवाजी महाराज जो है वहां से भाग जाते हैं, तो वो भागते हैं कहाँ से? इस विश्वनाथ मंदिर की सहायता से ही भागते हैं। और इसकी मदद कौन करता है? राजा मानसिंह इसकी मदद करते हैं, जो कि ग्रैंडसन है जयसिंह के। तो इसलिए भी इस मंदिर को तोड़ने का लक्ष्य जो है वो Aurangzeb के दिमाग में था। तो यहाँ पे मराठा और मुगलों का भी संघर्ष आपको देखने को मिलेगा। शिवाजी महाराज के बाद उन्होंने इनके बेटे संभाजी को मार डाला, साहू जी को अरेस्ट कर लिया, और ताराबाई जी के साथ जो है वो लगातार मुगलों का युद्ध होता रहा। हालांकि Aurangzeb की डेथ के बाद जो है वो साहू जी को रिहा कर दिया था, और वहां से आप फिर एंग्लो मराठा वॉर देखने को मिलती है, जो कि हमने मॉडर्न हिस्ट्री में डिस्कस भी की थी। ठीक है, इसके अलावा ऐसा नहीं है कि इन्होंने हिंदू मंदिरों को भी एक्सेप्शन हर कहीं होते हैं। इनका लक्ष्य था कि मस्जिदों का निर्माण कराना है, मस्जिदों का, मुस्लिमों का वेलफेयर करना है, लेकिन फिर भी इन्होंने कुछ हिंदू मंदिरों को संरक्षण भी दिया था, उनके भी मेंटेनेंस का काम किया था, और जिसके लिए उन्होंने फरमान जारी किया था। वो मंदिर कौन कौन से हैं? तो महाकालेश्वर मंदिर जो कि उज्जैन में है, आप सभी जानते हैं, क्षिप्रा नदी के किनारे है। देहरादून का गुरुद्वारा, बालाजी टेम्पल जो कि चित्रकूट में है, उमंदा टेम्पल जो कि गुवाहाटी में है, ब्रह्मपुत्र रिवर, और यहाँ पे है शत्रुंजय जैन टेम्पल। इन सभी कई मंदिरों को इन्होंने बिल्ड रिकंस्ट्रक्ट कराने का काम भी किया था। अब यहाँ पे इनकी बैटल्स के बारे में बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी बैटल लड़ी इन्होंने और इनकी Military कैसी थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये काबुल, पंजाब, दिल्ली, आगरा, है ना, दक्कन पे कब्जा कर लेंगे। इसके बाद बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर पे कब्जा कर लेंगे, मेवाड़, Rajput, इन जाट, इन सब पे इनका कब्जा आपको देखने को मिलेगा। एक एक करके इनकी बात करते हैं। सबसे पहला जो इन्होंने बैटल लड़ा था वो Jahangir, Shah Jahan के समय ही लड़ गया था, वो Bundela वॉर थी। अच्छा, मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस किया था जहाँ Shah Jahan के समय राजा झुज्जर सिंह के बारे में, तो जो कि रूलर थे ओरछा के राजा झुज्जर सिंह, और वहाँ पर उनकी Shah Jahan के साथ बैटल होती है, लड़ाई होती है, जिसमें झुज्जर सिंह जो है वो आत्मसमर्पण कर देते हैं और बोलते हैं कि हाँ हम मुस्लिम की अधीनता को स्वीकार करते हैं। लेकिन आफ्टर सम टाइम क्या होता है कि झुज्जर सिंह जो है वो गोंडवाना ज़मीन जो होती है, गोंडवाना का फोर्ट जो होता है उस पर कब्जा कर लेते हैं, जिसके कारण वापस से यहाँ पे इस्लाम या मुस्लिम्स और इन झुज्जर सिंह के बीच में वापस से लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। और इस लड़ाई को दबाने के लिए Shah Jahan जो है वो Aurangzeb को भेजते हैं। तो ये पहला वॉर होता है Aurangzeb का। तो राजा झुज्जर सिंह और Aurangzeb की यहाँ पर बैटल होती है। इसके बाद जो ओरछा का फोर्ट होता है, ओरछा का जो दुर्ग होता है 1635 में इस पर कब्जा कर लिया जाता है बाय द Aurangzeb. ये इनका पहला बैटल होता है। हालांकि Bundela के समय में अगर सबसे बड़ा विद्रोह किसी ने किया था तो वो राजा छत्रसाल थे, है ना। राजा छत्रसाल चंपत राय जी के बेटे थे और इनके द्वारा Aurangzeb के समय सबसे बड़ा विद्रोह किया गया। इन्होंने अलग किंगडम बुंदेलखंड किंगडम की शुरुआत की थी और इन्होंने पन्ना के ये राजा बने थे। पन्ना वही जगह है जो कि हीरे के लिए फेमस है, ठीक है। तो राजा छत्रसाल का विद्रोह किसके समय हुआ था? तो Aurangzeb के समय हुआ था। अगर हम जाटों की बात करते हैं तो देखो इतने सारे आप हिंदू मंदिरों को तोड़वा रहे हो, है ना, आप हिंदुओं के साथ भेदभाव कर रहे हो, उन पे ज़्यादा टैक्सेस इम्पोज कर रहे हो, जजिया कर को आपने इम्पोज कर दिया है, मथुरा का मंदिर तोड़ दिया, तो इन सारी गतिविधियों के कारण जाट जो है वो अगेंस्ट हो गए मुस्लिम सल्तनत के, Mughal Sultanate के। तो 1669 में जाटों का विद्रोह होता है। अब जाटों के विद्रोह के समय यहाँ पे जाट राजा कौन है? तो राजा राम जाट, राजा राम जाट है। और Aurangzeb की तरफ से किसे अपॉइंट किया गया है? तो Aurangzeb के समय मोहम्मद वीदर वक्त को यहाँ पर अपॉइंट किया गया है एज अ कमांडर जाट विद्रोह को खत्म करने के लिए। तो राजा राम जाट जी को फिर अरेस्ट कर लिया जाता है और इनकी डेथ भी हो जाती है। लेकिन राजा राम जाट जी के जो बेटे होते हैं बदन सिंह जी, वो हार नहीं मानते और वो लगातार लगातार मुगलों के अगेंस्ट लड़ते रहते हैं और स्वतंत्र भरतपुर राज्य को स्थापित करते हैं। तो भरतपुर राज्य को किसने स्थापित किया? बदन सिंह ने किया। लेकिन बदन सिंह के बाद इनके जो बेटे होते हैं उनका नाम सूरजमल है। सूरजमल को ही actual founder of the Jat emperor माना जाता है। हालांकि भरतपुर राज्य को स्वतंत्र इंडिपेंडेंट करने का काम बदन सिंह ने किया था, लेकिन उसको और ज्यादा एक्सपांड करने का काम है। जैसे हम बोलते हैं कि Babur is the founder of the Mughal Sultanate but actual founder is the Akbar. उसी प्रकार जाटों की अगर बात करें तो फाउंडर बदन सिंह है, लेकिन एक्चुअल फाउंडर जो है वो सूरजमल को माना जाता है। ये बदन सिंह जी के बेटे होते हैं और इनका जन्म भी जो है भरतपुर राजस्थान में प्रेजेंट में वहां पर होता है। इनको जाटों का अफलातून कहा जाता है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया पीएससी के एग्जाम में कि जाटों का अफलातून किसे कहते हैं? तो सूरजमल जी को कहते हैं, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है, इन्होंने बहुत एक्सपांड किया था, ठीक है। अब अगली बात कर लेते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं लेह लद्दाख का, सिंध का ये आप रीजन पूरा देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर भी आपको Mughal Sultanate बढ़ती हुई दिखाई देगी। उस समय यहाँ पे नामग्याल डायनेस्टी के राजा रहा करते थे और इनके साथ बहुत अच्छे संबंध बनाने की कोशिश Aurangzeb ने की। Aurangzeb ने इनकी पॉलिसीज़ को भी इम्पोर्टेंस दी, इनके रिलीजियस वैल्यूज़ को इम्पोर्टेंट दी और काफ़ी अच्छे रिलेशन जो है वो मुगल एम्परर और इस नामग्याल डायनेस्टी के थे। तो एक बहुत बड़ी मस्जिद लेह में बनाई गई है जो कि राजा नामग्याल जी के द्वारा बनाई गई है, ठीक है। इस तरीके से ये मुगल और लेह और श्री कश्मीर के जो राजाओं के बीच के आप रिलेशन यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसके अगर आप बात करें तो अगर हम दक्षिण भारत का अभियान बहुत इंपॉर्टेंट रहा है अकबर के समय से। अकबर, Jahangir, Shah Jahan और उसके बाद Aurangzeb लगातार दक्षिण भारत के अभियान पे जुड़े रहे हैं, चाहे वो दक्खन का रीजन हो, अहमदनगर, बीजापुर या गोलकुंडा का रीजन हो। तो यहाँ पर फिर से बात आ रही है बीजापुर के बारे में, ठीक है। तो Aurangzeb ने बीजापुर के फोर्ट पे कब्जा करने की कोशिश की। उस समय बीजापुर के जो राजा थे वो सिकंदर आदिल शाह थे। ये लास्ट रूलर है बीजापुर के, ये लास्ट रूलर है बीजापुर के, कौन? सिकंदर आदिल शाह। तो Aurangzeb ने 1685 में बीजापुर के किले पर कब्जा करने के लिए एक अपनी बहुत बड़ी सेना भेजी अपने बेटे के साथ, और इनके बेटे का नाम क्या था? मोहम्मद आजम शाह। मोहम्मद आजम शाह के साथ बीजापुर फोर्ट पे कब्जा करने के लिए सिकंदर आदिल शाह को हराने के लिए सेना भेजी थी, ठीक है। और बिल्कुल 1686 में बीजापुर पे कब्जा कर लिया था, 1687 पे गोलकुंडा पे कब्जा कर लिया था। इस तरीके से साउथ इंडिया में भी Mughal Sultanate फैल चुकी थी। तो ये जो गोल गुंबज के बारे में आप सुनते हैं कि बीजापुर में गोल गुंबज है, तो ये आदिल शाह के द्वारा, सिकंदर आदिल शाह के द्वारा ही बनवाई गई थी और ये अंतिम रूलर होता है बीजापुर का, ठीक है। ये पाँच साल की गद्दी पे शासन करते हैं और फिर लास्ट में इनको कैद कर लिया जाता है, दौलताबाद फोर्ट में डाल दिया जाता है और 1700 में दौलताबाद फोर्ट में ही इनकी डेथ हो जाती है, किसकी? सिकंदर आदिल शाह की। और इस तरीके से बीजापुर गोलकुंडा में जो है वो Mughal Sultanate का Parcham लहराने लगता है। अब अगली हम बात कर लेते हैं मारवाड़ रीजन की। तो राजपूतों के साथ तो संबंध अकबर ने बनाए थे, Jahangir ने बनाए थे, लेकिन धीरे-धीरे राजपूतों के साथ संबंध खराब हो गए और मारवाड़ रीजन के साथ भी संबंध इनके खराब हो गए। तो 1658 में Aurangzeb ने राजा जसवंत सिंह को हराकर जो है वो मारवाड़ और Rajput रीजन में कब्जा कर लिया। इसके बाद आते हैं सिखों का। तो देखो अगर आप बात करते हैं Jahangir के समय से गुरु अर्जन देव की बात कर लेते हैं, है ना, तो लगातार उस समय से सिखों और मुस्लिम्स के बीच में तनातनी का माहौल है। और यहाँ पर अब बात आती है नौवें गुरु की, सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी की बात आती है। तो इनको फांसी दे दी थी, इनका सर कलम करा दिया गया था by the Aurangzeb in 1675। Basically जो सिखों के गुरु होते हैं गुरु तेग बहादुर जी, इनको अरेस्ट करके दिल्ली लाया जाता है और पूछा जाता है कि या तो आप इस्लाम कबूल कर लीजिए या तो अपना सर दे दीजिए। तो बिल्कुल ये हंसते हंसते अपना सर दे देते हैं और इनको फांसी दे दी जाती है। सिखों के जो दसवें गुरु होते हैं गुरु तेग, गुरु गोबिंद सिंह जी, और फिर वो मुगलों के खिलाफ एक खालसा फौज की, खालसा आर्मी की स्थापना करते हैं जो मुगलों के खिलाफ लड़ सके। तो किसने गुरु तेग बहादुर को फांसी दी थी? तो वो थे Aurangzeb. अगर हम Military इक्विपमेंट की बात करते हैं तो सेवनटीन सेंचुरी की जो सबसे ज़्यादा पावरफुल अगर हम कैनन्स की बात करें, तोपों की बात करें, तो वो Aurangzeb के पास थी। तो यहाँ पे कुछ तोपें हैं, इनका नाम अभी हम देखते हैं। तो Military इक्विपमेंट के बारे में बात करते हैं। सबसे स्किल्ड और एडवांस जो कैनन्स थी वो Aurangzeb के पास उसकी Military में थी, जिसमें से बहुत ही फेमस जो कैनन है उसका नाम क्या है, जफर वक्स। तो जफर वक्स क्या है, एक उनकी तोप का नाम है जो कि आयरन से फॉर्ज किया गया, वेल्ड किया गया है, ब्रोन, ब्रोंज कास्टिंग टेक्नोलॉजी से डेवलप किया गया एक शानदार तोप होता है जफर वक्स। इसके अलावा यहाँ पर इनकी मिलिट्रीज में दो और इम्पॉर्टेंट तोपें थीं, जिनमें से एक का नाम क्या है, अजदा पाइकर। ये जो है वो लगभग 33.5 केजी के गोले को दागने में सक्षम थी। और फतेह रहबर, ये भी एक पर्शियन और अरेबिक इसमें इंस्क्रिप्शंस लिखे हुए थे। तो ये तीन बड़ी शानदार तोप जो थी वो Aurangzeb के समय थी। अगर हम Art and Culture की बात करते हैं तो ज़्यादा कुछ इन्होंने अपना काम किया नहीं है। जो ओल्ड मस्जिद थी, ओल्ड कंस्ट्रक्शन थे, उनकी ही मरम्मत कराने में ज़्यादा समय इन्होंने लगाया है। लेकिन फिर भी कुछ मस्जिदों का या निर्माण इनके द्वारा किया गया है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लाहौर की बादशाही मस्जिद। तो लाहौर की बादशाही मस्जिद किसने बनाई है? तो ये Aurangzeb के द्वारा बनाई गई है। अगर हम मोती मस्जिद की बात करते हैं जो कि दिल्ली के रेड फोर्ट के कॉम्प्लेक्स में है, तो वो मोती मस्जिद भी जो है वो Aurangzeb के द्वारा बनाई गई है। जबकि दूसरी एक मोती मस्जिद जो लाहौर में है वो Shah Jahan के द्वारा डेवलप की गई है। अब बीबी का मकबरा, तो यहाँ पर जो Aurangzeb थे उनकी वाइफ का नाम राबिया उद दुरानी था। इनकी याद में ताजमहल से इंस्पायर होकर संगमरमर का या मार्बल का एक मकबरा बनाया है जिसको बीबी का मकबरा कहते हैं, और ये भी महाराष्ट्र में औरंगाबाद में है। तो ये भी रबिया उद दुरानी की याद में बनाया गया है बाय द Aurangzeb. ठीक है, हालांकि Aurangzeb ने जैसे कि मैंने कहा कि सिर्फ इन्होंने प्रीवियस जो कंस्ट्रक्शन थे उनके रिपेयर का, उनके मेंटेनेंस का काम जनरली इन्होंने किया है। साथ ही साथ जो सूफी संत थे बख्तियार खाकी, उनकी भी जो टॉम थी, उनकी जो दरगाह थी, उसकी भी मरम्मत करने का काम जो है Aurangzeb के द्वारा किया गया। अब हम बात कर लेते हैं सूती वस्त्र उद्योग के बारे में। अगर हम जो भी ईस्ट इंडिया कंपनीज की बात करते हैं, चाहे वो डच हो, डेनिश हो, फ्रांसीसी हो या ब्रिटेन की कंपनी हो, ये सभी लोग टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज डेवलप करने ही तो भारत में आए हुए थे। तो टेक्सटाइल या सूती वस्त्र उद्योग सबसे ज़्यादा एक्सपांड जो हुआ वो Aurangzeb के समय ही वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे फ्रांसिस और वर्नियर कहते हैं कि यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े कारखाने हैं और बहुत ही ट्रेंड उम्दा क्वालिटी के व्यक्ति यहाँ पे लगे हुए हैं और डिफरेंट क्वालिटी के टेक्सटाइल्स या फिर सूती वस्त्र बनाते हैं। तो बेसिकली हुमरू, हुमरू के अलावा यहाँ पे पठानी, पठानी के अलावा मुशरू, कलमकारी, ये सभी यहाँ पर आ, सूती वस्त्र उद्योग में बनाने का काम, यहाँ पे फैब्रिक करने का काम किया जाता था। ये Aurangzeb के समय देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करते हैं। जैसे कि मैंने आपको सीक्वेंस बताया था कि सबसे लास्ट में फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आती है और उस समय वहाँ पे राजा जो है वो लुइस फोर्टीन है। तो लुइस फोर्टीन जो है वो ल्यू गाज और बैबर्ट को जो है वो भेजते हैं कहाँ पर, Aurangzeb के दरबार में, और उनसे बोलते हैं कि हमको सहायता चाहिए है, हमें प्रोटेक्शन चाहिए, हमारी मर्चेंट को प्रोटेक्शन चाहिए व्यापार करने के लिए, जिससे हम दक्कन के रीजन में आसानी से व्यापार कर सकें। इसलिए Aurangzeb जो है वो फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी को परमिशन देते हैं कि सूरत में आप अपनी फैक्ट्री बना सकते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं कि ईस्ट, फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में बनाई थी, ये Aurangzeb ने इनको परमिशन दी थी। ठीक है, अगर कॉइन्स की बात करते हैं तो यहाँ पे इनका मानना था जैसे कि पुराने जो रूलर्स होते हैं वो कुरान की कुछ बातें सिक्कों पे लिखवाते हैं या फिर किसी गॉड की इमेज वहाँ पे बनवाते हैं, लेकिन इनका कहना था कि सिक्के जो होते हैं वो हाथों में लगते हैं, बार बार पैरों पे टच होते हैं, तो ये सब नहीं चलेगा, हम किसी भगवान का नाम या फिर कुरान की बातें यहाँ पर नहीं लिखवाएंगे। हाँ, एक सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखा होगा जहाँ से वो सिक्का बना हुआ है, टकसाल किस शहर में है, मतलब मिंटिंग या प्रिंटिंग प्रेस जहाँ से ये सिक्का जारी हुआ है, कौन से ईयर में जारी हुआ है, एक तरफ ये प्रिंट करेंगे और दूसरे तरफ किंग का नाम Aurangzeb, आलमगीर, इस तरीके से। बाकी किसी गॉड की पिक्चर या फिर आ, क्या कहते हैं कुरान की जो दोहे हैं, शायरियां हैं, वो सब यहाँ पर नहीं मेंशन की जाएंगी। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें तो 1707 में ये जो जिंदा पीर होता है आलमगीर, इसकी डेथ हो जाती है अहमदनगर में, और इनका जो मकबरा है वो आपको कुलंदाबाद और महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। सो आई होप आपको Aurangzeb के बारे में बात पता चली होगी। अब नेक्स्ट सेशन जो होगा वो हमारा लास्ट सेशन होगा Mughal Sultanate का, जहाँ पे बचे हुए मतलब Aurangzeb के बाद 1707 से 1857 तक Mughal Sultanate कैसी थी, कौन-कौन से राजा हुए, उन्होंने कौन-कौन से फरमान जारी किए और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होंगे केवल उनको डिस्कस करेंगे। तो Mughal Sultanate का लास्ट पार्ट हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक अपना ध्यान रखेंगे एंड टेक केयर।